Good to see you Jeet and Sushmita ji.
चलिए,
Thank you very much.
तो सबसे पहले तो कॉन्ग्रेचुलेशन, ट्रेलर मैंने देखा, सुपर मार धाड़ एक्शन पैक एंड थ्रिलर, बहुत सारी चीज़ों का समावेश है, बहुत सारी चीज़ें हैं इस फिल्म में, तो कॉन्ग्रेचुलेशन।
thank you.
तो बताइए कि सबसे पहले कि कैसा रहा एक्सपीरियंस मानुष के साथ का, एंड ये जो इतनी सारी चीज़ें आपने पूरा पावर पैक लाया है, कोई खास वजह थी कि अब बहुत सारी फिल्में लोग करते हैं, अगर रोमांटिक है तो रोमांटिक ही रखेंगे। एक्चुअली मैंने बहुत सारा सवाल पूछ लिया एक सवाल में, तो पहले ये बताइए कि कैसा रहा एक्सपीरियंस विथ मानुष एंड एक दूसरे के साथ।
बताइए।
ओके, uh, तो मेरे लिए तो बहुत ही बढ़िया एक्सपीरियंस है क्योंकि uh, पहली बात तो ये कि मैं jeet सर के साथ ऑपोजिट फिल्म कर रही हूँ, ये मेरी सेकंड फिल्म है उनके साथ, तो that's why I am fortunate.
हम्म
दूसरी बात ये है कि स्क्रिप्ट बहुत ही अच्छी, बहुत ही प्यारी स्क्रिप्ट है मुझे लगता है।
हम्म
और uh, तीसरी बात ये है कि मेरा कैरेक्टर भी बहुत अच्छा है।
ओके
मुझे जो कैरेक्टर मिला है that is very thrilling for me.
हम्म
तो सब कुछ मिला के एक्सपीरियंस is superb, क्योंकि शूट करने में हम लोग को बहुत मज़ा आया, बहुत अच्छा लगा, बहुत अच्छे से हम लोगों ने शूट किया है, बहुत प्यार से। और अब जब लोग प्यार दे रहे हैं ट्रेलर, टीज़र, सॉन्ग्स सब कुछ की वजह से, तो और ज़्यादा अच्छा लग रहा है।
बिल्कुल। एंड चौथी बात यह है कि jeet जी हमारे bengali सिनेमा के बहुत बड़े सुपरस्टार हैं।
ये तो मैंने पहले ही बोल दिया।
अच्छा, और पांचवी बात आई थिंक ये है कि बहुत ही हैंडसम है।
ओ, क्या हुआ?
<laughs> सो, uh,
वो तो
आप कुछ लेंगे?
नहीं नहीं कुछ नहीं,
आप अ,
आपके लिए कुछ
नहीं नहीं कुछ नहीं, कुछ
अ, चाय कॉफ़ी
मंगाऊं मैं?
नहीं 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 कुछ नहीं, अभी जस्ट मैंने लिया।
समोसा।
तो jeet जी आप बताइए।
हम देखिए, इस फिल्म की कहानी जो है वो हमें डे वन से ही अच्छी लगी थी, जब शुरू में ही नरेशन दिया था संजय समादार ने, और हमने फर्स्ट गो में कहानी को लॉक किया था, फिर उसको जो भी डेवलपमेंट इसका काम बाकी था डेवलपमेंट का वो सारा किया हम लोगों ने। और मज़े की बात इस कहानी में ये है कि एक बांध के रखने वाली बात है। दो घंटे तक जब आप फिल्म देखेंगे तो हर दस मिनट में आपको ये एहसास होगा कि अगले पल क्या होने वाला है। ये एक क्वेश्चन मार्क माइंड में आता रहेगा, अब क्या होगा, अब कैसे होगा। ये चीज़ें जो थी वो बड़ी इंटरेस्टिंग लगी थी जब हमने नरेशन सुना था। और इसके डायलॉग्स बहुत ही खूबसूरत हैं, मल्टी स्टार कास्ट है, और मानुष का मतलब होता है इंसान, मनुष्य, और हर आदमी जब इस फिल्म को देखेगा तो वो कनेक्ट कर पाएगा किसी भी इंसान के साथ। जब ऐसी परिस्थिति आती है, जब वो किरदार के साथ वहाँ पर अपने आप को रिलेट करेगा फिल्म देखते देखते, तो उसे लगेगा कि अगर मैं इस जगह पर होता या होती तो मैं क्या करता या क्या करती। तो ये चीज़ें जो हैं आपको फिल्म देखते देखते हमेशा लगेगी। सो एक आम आदमी की कहानी है, साधारण की कहानी है, लेकिन असाधारण तरीके से बताई गई है।
बिल्कुल।
बिल्कुल। सुष्मिता जी आप बताइए
हाँ वही है, मैंने तो आपको ए first point, second point, third point सब बता दिया।
कि इस हम्म। जी जी।
बट डेफिनेटली जो उन्होंने कहा ये बहुत ही रियलिस्टिक कहानी है जो सबको कनेक्ट करेगी।
ह्यूमन ह्यूमन क्राइसिस जब आता है,
हम्म।
जर्नी ऑफ लाइफ।
जब लोगों की लोगों की ज़िंदगी में, हाँ, जब क्राइसिस आते हैं, परिस्थितियाँ जब आ, कुछ अजीब अनफेवरेट नॉन फेवरेट जो मोड़ ले लेती हैं, जो आपके आ, पक्ष में नहीं हो, तब इंसान कैसे बिहेव कर सकता है, ये सारी चीज़ें दर्शाई गई हैं इसमें।
बिल्कुल। एंड सुष्मिता जी ये फिल्म अ, कैसे मिली आपको, कुछ अगर बताना चाहेंगी? ऑडिशन देना पड़ा या फिर अ, क्या कुछ था आपकी लाइफ का ये अ, इस फिल्म?
एक्चुअली इससे पहले मैंने उनके साथ चंगीज़ किया है, तो वो भी पैन इंडिया रिलीज़ ही थी।
हम्म, और एक फिल्म। हम्म।
तो उस वक्त मुझे लगता है कि उनको मेरा काम शायद अच्छा लगा हो एंड ऑब्वियसली डायरेक्टर को मैं पसंद आई हूँ। तो इस इस फिल्म के लिए मुझे अलग से लोगों के पास नहीं जाना पड़ा क्योंकि मैंने इन लोगों के साथ पहले, मतलब सर के साथ मैंने पहले ही फिल्म की थी, तो इसीलिए शायद वहाँ पे मेरा परफॉर्मेंस देख के या फिर जैसे वो लोग सोचे, आप वहाँ मतलब आप बोलोगे तो ज़्यादा बेटर होगा।
अप्रोच देखकर, उनका काम के प्रति अप्रोच है।
मैं
हाँ, कुछ क्राइटेरियाज थी जो इस कैरेक्टर में डिमांड कर रही थी, वो सारी इनसे मिल रही थी काफ़ी सारी। एज इन जैसे एक बुलेट चलानी है, मोटर बाइक चलानी है, एज ब्रैकेट जो है वो मीट कर रहा था, और सुष्मिता में काम करने की चाह है और अप्रोच जो है वो किसी भी काम को जल्दी से ना नहीं बोलती है कि हाँ ठीक है मैं ट्राई करूँगी, मैं करती हूँ, कोशिश करती हूँ, हाँ हो जाएगा।
हम्म।
सो ये अप्रोच अच्छा लगता है, तो हम लोगों ने सोचा कि ठीक है, और डायरेक्टर को भी पसंद आ रही थी सुष्मिता, खूबसूरत तो है ही माशाल्लाह।
बिल्कुल बिल्कुल, बहुत खूबसूरत है। एंड आपका नाम अ, Sushmita Chatterjee है एंड हमारी हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में और एक सुष्मिता सेन जी हैं। सो, बहुत सारे लोग होते हैं कि कभी-कभी अगर नाम सेम होता है तो वो थोड़े से नाम में कुछ एडिट करते हैं या सोचते हैं कि चेंज करते हैं। ऐसा कभी आपने कुछ सोचा या फिर आपने अ, Sushmita Chatterjee ही रहना पसंद करती हैं आप?
आ, मुझे Sushmita Chatterjee ही पसंद है क्योंकि पता नहीं क्यों लेकिन मुझे मेरे नाम से बहुत प्यार है, बहुत ज़्यादा पॉजेसिव हूँ।
हम्म।
तो आ, कभी मैंने ये सोचा नहीं कि जो नाम मुझे मिला है, <laughs> जो मम्मी पापा ने मुझे दिया है, कि उसको चेंज करूँ। मतलब ये भी नहीं है कि मेरे पास ऐसा कोई नाम है जिसको मैं चेंज करके ये रखूँगी, ऐसा भी नहीं हुआ, मतलब कभी सोचा ही नहीं ऐसा। तो I am happy with my name.
बिल्कुल बिल्कुल, ये तो बहुत ही अच्छी बात है। माँ का दिया हुआ गिफ्ट ये लॉन्ग टाइम तक यही चलता है। आह, jeet जी आप कुछ बताना चाहेंगे जिस तरह से आपका हमने एक्शन पैक देखा एंड ये फिल्म हिंदी एंड bengali में आ रही है, तो इसके बारे में कुछ ज़रा बताना चाहेंगे आप कि हिंदी एंड bengali में
जी, हम चाहते थे कि हमारे काम को हम कैसे ज़्यादातर लोगों तक पहुँचाएँ।
हिंदी में इसलिए रिलीज़ कर रहे हैं। और दूसरी बात यह है कि हम बंगाल में बैठकर वहाँ के टेक्नीशियंस, वहाँ के मेकर्स, वहाँ के जो क्राफ्ट पर्सन है वो कैसा काम कर रहे हैं ये भी लोगों तक जाना चाहिए। तो इसलिए हमने सोचा कि इसको हिंदी तक भी पहुँचाया जाए। ये दोनों बातें हैं। अब बस सिर्फ उम्मीद कर रहे हैं जब ये फिल्म रिलीज़ होगी 24 नवंबर को, तो आप लोग जाइए फिल्म को देखिए। और जैसा कि हमारा मानना है कि फ़िल्म जो है बांध के रखने वाली एक कहानी है, तो आप भी अगर बंधे रहेंगे फिल्म के साथ, फिल्म अगर आपको पसंद आएगी तो प्लीज़ सबसे कहिएगा फिल्म को देखने के लिए, तो हमारी जो कोशिश है वो कामयाब होगी।
बिल्कुल बिल्कुल। एंड jeet जी, ये अभी जब मैंने ट्रेलर, ट्रेलर देख रहा था तो ढेरों सारे कमेंट्स आ रहे थे कि jeet जी मुंबई आइए, मुंबई में फिल्म बनाइए और बहुत ही बड़े लेवल पर बनाइए, इस तरह से ढेरों सारे कमेंट्स हैं। आप अगर इंटरव्यू के बाद देखेंगे।
जी, बस जी धीरे
सो, ये ऑडियंस का क्वेश्चन है, अगर आप कुछ बताना चाहेंगे कि उनकी मुराद कब पूरी करेंगे आप?
जी जी हम बॉम्बे तो आ ही गए हैं और बॉम्बे आके फिल्म को प्रमोट कर रहे हैं ताकि आप लोग आइए सिनेमाघरों में देखिए इसे।
हाँ।
और जहाँ तक हिंदी फ़िल्मों में या हिंदी में कुछ काम करने की बात है वो भी ज़रूर ज़रूर हो जाएगा, कभी ना कभी तो होगा ही, इसमें कोई दो राय नहीं है। बट फ़िलहाल हम अपने काम को ही जो वहाँ बैठ कर कर रहे हैं, अपने पसंद के कुछ काम को हिंदी में भी ले आ रहे हैं। और आपका जो भी प्यार मिलता है उसके लिए ढेर सारा शुक्रिया। ढेर और आ, कहानी के तौर पे जो आप पूछना चाह रहे थे थोड़ी देर पहले कि हाँ, इस इस कहानी में वो सारी बातें हैं जो आप फैमिली के साथ बैठ कर देख सकते हैं। It's a complete entertainer, it has like emotions, which has lot of drama, इसमें एक्शन भी है, रोमांस भी है, म्यूज़िक भी है। म्यूज़िक हमारा काफ़ी सक्सेसफुल जा रहा है।
हम्म।
हमारे दो गाने, तीन गाने रिलीज़ हो चुके हैं, जिसमें से एक गाना बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स पर चार्ट बस्टर है, वो चाहे विंक हो, चाहे what is the other Wynk is there, Spotify is there, Apple is there, everywhere it is a chart buster now.
Spotify is there, Apple Music is there,
Jio Saavn में भी it is doing very well.
Jio Saavn, yes.
So all these platforms it is performing very well, we are happy about it. Just hoping that ये फिल्म जब आएगी थिएटर्स पर ये भी आपको पसंद आएगा।
बिल्कुल। सुष्मिता जी, गाने की बात की jeet जी ने, मैंने जो गाने देखे बहुत ही ब्यूटीफुल सॉन्ग तो है ही, एंड साथ ही साथ बहुत ही ब्यूटीफुल लोकेशन भी बहुत ही ब्यूटीफुल है। तो थोड़ा बहुत बताना चाहेंगे गानों एंड फिल्म की जो लोकेशन के साथ का कैसा आपका कंट्रीब्यूशन था?
हाँ, जैसे कि अ, हम लोग देख सकते हैं कि आपको जैसे लगा कि बहुत सुंदर लोकेशन है, अच्छे से डेफिनेटली हम लोगों ने बहुत अच्छे से शूट किया है, लेकिन ये दोनों गाने रोमांटिक गाने हैं एंड रोमांटिक सॉन्ग्स शूट करना ही डिफ़िकल्ट, क्योंकि दोनों लोग का केमिस्ट्री इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, दोनों लोगों का chemistry is very important and वो केमिस्ट्री अगर नहीं रहेगी तो वो गाने के साथ हम लोग उसको मैच नहीं कर पाएंगे।
हम्म।
वो गाना एक जगह पे चल रहा है और हम लोग कुछ और करें तो नहीं होगा। तो इसीलिए there is always hard work. हम लोग को definitely coordination and all everything has to be at the right place and गाना हम, हम हम लोगों के दोनों गाने जो जो रिलीज़ हुए, तीनों गाने रिलीज़ हुए हैं अभी, तो लगता मुझे लगता है कि बहुत ही बढ़िया है और बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है। एक बारिश वाला गाना है जिसमें रेन रेन सॉन्ग जिसको हम लोग बोल रहे हैं, तो that was also a very beautiful experience for me, क्योंकि इससे पहले मुझे ऐसा करने का मौका नहीं मिला।
हम्म।
एंड uh, शायद हर हर एक्ट्रेस या फिर हर एक हीरोइन चाहती है कि उसके लाइफ में भी एक बारिश सॉन्ग हो, तो ये मेरे लिए बहुत स्पेशल था।
बिल्कुल बिल्कुल।
चौथा गाना भी जब तक ये इंटरव्यू आएगा तो चौथा गाना भी आ जाएगा।
आएगा।
वो वो सोनू निगम जी ने गाया है और बहुत ही प्यारा गाना है, फादर डॉटर के ऊपर गाना है, इमोशनल सॉन्ग है,
अच्छा, हाँ। हाँ,
ओह
तो हम उम्मीद करते हैं वो गाना भी लोगों को पसंद आएगा।
सॉन्ग्स की तो बहुत तारीफ हो रही है।
बिल्कुल, बहुत ही ब्यूटीफुल लगा मुझे गाना एंड Location दोनों ही।
Thank you.
Thank you. हाँ।
एंड ट्वेंटी फोर्थ ऑफ नवंबर को ये फिल्म आने, इसके साथ में और भी कुछ एक क्लासेस भी हैं jeet जी, कैसे देखते हैं आप?
हम्म।
कुछ और एक फिल्में हैं जो सिनेमा में आएंगी, सो कैसे आप देखते हैं, कितना चैलेंजिंग होने वाला है आपके लिए?
जी, एक कॉम्पिटिटिव वर्ल्ड है और हमारे देश में अगर देखा जाए तो साल भर में क्लोज टू थाउजेंड फिल्म बनती हैं और ये उम्मीद करना बेवकूफ़ी होगी कि आप जब आएंगे उस हफ्ते कोई फिल्म रिलीज़ ना हो, ये उम्मीद नहीं करना चाहिए।
हम्म।
और ठीक है, कॉम्पिटिटिव वर्ल्ड है हर फील्ड में, हर प्रोफेशन में, तो अगर एक दो फिल्में आ रही हैं तो आ रही हैं, कोई बात नहीं। जो अच्छी फिल्म है उसको दर्शकों का प्यार मिलेगा ही, इसमें कोई दो राय नहीं है। और ये चाहे मेरी हो चाहे एक्स वाई ज़ी की हो, तो अच्छी फिल्म को लोग पसंद करते हैं और वो फैल भी जाता है, वो खबर भी चली जाती है लोगों तक कि हाँ भाई ये अच्छी फिल्म है।
हम्म।
अभी हाल ही में कुछ दिन पहले एक फिल्म आई थी ट्वेल्थ फेल कर कर, अभी भी चल रही है।
हम्म। बिल्कुल
वो छोटे पैमाने में रिलीज़ हुई थी, उसके आसपास बड़ी बड़ी फिल्में थी, लेकिन ट्वेल्थ फेल अपना स्लो स्टेडी धीरे धीरे अपना बिजनेस कर रही है। और ये जो है सिर्फ इस फिल्म के साथ नहीं, हमने पास में ऐसे ढेर सारे एग्जाम्पल्स हमारे पास, हमारे साथ हैं, हमारे पास हैं, जहाँ वर्ड ऑफ माउथ जो होता है उससे कामयाबी भले ही कई बार स्लो होती है, लेकिन वो स्टेडीली चली जाती, मूव करती रहती है। तो हम भी उम्मीद करते हैं कि हमारी फिल्म को भी अगर पसंद किया जाएगा तो slowly slowly word of mouth जाएगा सबके पास और ये फिल्म सबको पता चलेगा और लोग देखेंगे, प्यार मिलेगा तो हमें खुशी मिलेगी।
बिल्कुल बिल्कुल, I wish कि ढेरों सारा प्यार मिलेगा। एंड सुष्मिता जी, uh, मैंने सुना कि बहुत ही अच्छी खासी आपने पढ़ाई भी की है एंड कुछ बहुत ही अच्छा खासा आपका जॉब भी लग गया था, लेकिन उन सबको साइड में करने के बाद आपने डिसाइड किया कि मुझे इंडस्ट्री में आना है, jeet जी के साथ काम करना है। सो, कोई खास वजह, इतना ज़्यादा पैशन है आपको एक्टिंग से या क्या वो रीज़न है, ये आपसे जानना चाहूँगा।
रीज़न यही है कि uh, मुझे बचपन से ही एक्टर बनना था, हमेशा से ही।
हम्म।
ये एकदम मतलब छोट, एकदम बहुत छोटी थी मैं, तब से फिल्म देखते हुए मैं खुद मिरर के सामने जाके वही सारे डायलॉग्स बोलती थी। समझ में नहीं आता था उस वक्त, लेकिन बोलती थी। और तो बचपन से ही शौक था मुझे और बनना था, दिस इज़ माई पैशन। पर पढ़ाई, education is very important in life. तो मम्मी पापा ने भी जो कहा मुझसे कि पहले ग्रेजुएशन कंप्लीट करो, तो that is also really good thing, I am very thankful. तो वही है कि मैंने ग्रेजुएशन कंप्लीट की, पर I did not join job. मुझे अच्छी जॉब मिली पर मैंने ज्वाइन नहीं किया। और फिर इंडस्ट्री में, फिल्म इंडस्ट्री में ट्राई करते करते, कोशिश करते करते सर jeet सर मुझे मिले। ये इसमें मेरा हाथ नहीं था क्योंकि ये तो डेस्टिनी है डेफिनेटली, और उनको मैं पसंद आई तो ये उनका बड़प्पन है, वो नए लोगों के साथ काम करते हैं, वो न्यू कमर्स को मौका देते हैं, इसीलिए मैं फॉर्चुनेट हूँ। लेकिन उनके पास कैसे पहुँचना था ये मुझे नहीं पता, ये तो डेस्टिनी है।
बिल्कुल बिल्कुल, ये डेस्टिनी है। अ, jeet जी, फिल्म का नाम है MANUSH। लास्टली आपसे जानना चाहूँगा, एंड, uh, इंसानियत, जैसा कि आपने बताया कि हम देख रहे हैं कि हमारी दुनिया में धीरे-धीरे बहुत सारी धीरे-धीरे इंसानियत जो है ख़त्म होती जा रही है। बहुत सारी जगह पर वॉर देखने को मिल रहा है, क्राइसिस देखने को मिल रहा है। MANUSH, अ, कुछ बताएंगे आप इस फिल्म के ज़रिए कि जो आपने बताया कि इंसानियत, इंसानियत जो ख़त्म होती जा रही है उसके बारे में अगर आप कुछ बताएंगे आप, एंड इस ट्वेंटी फोर्थ ऑफ नवंबर को जो देखने को मिलेगा इस फिल्म के ज़रिए कि।
हाँ, हाँ। नहीं, इंसानियत ख़त्म हो रही है मैं ऐसा नहीं मानता, क्योंकि अच्छे इंसान हैं, अच्छी चीज़ें हैं, पॉजिटिव चीज़ें हैं, तभी दुनिया चलती है। और अगर आपको पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड में रहना है और पॉजिटिविटी आपको रेडिएट करनी है चारों तरफ, रिसीव करना या गिविंग अवे, तो ये सारी चीज़ों के लिए you have to stay positive to create that positive aura around you. तो just stay positive, look positive, behave positive and wish that everything is positive around. So हम अच्छे इंसान की तरफ ही uh, उन, उनसे ही अट्रैक्टेड होते हैं, उनकी तरफ ही हम अपना uh, जो अपनी नज़रें रखते हैं और अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखते हैं। Otherwise like would not like to talk about negative people. अच्छे इंसान जो नहीं है वो भी uh, बहुत हैं, भरे हुए हैं, but you can not look at them and move on.
Sushmita ji, twenty fourth of November.
ज़रूर मैं बोलना चाहूँगी कि ट्वेंटी फोर्थ ऑफ नवंबर हमारी film MANUSH रिलीज़ हो रही है थिएटर्स पे।
आई रिक्वेस्ट आप सब सिनेमा हॉल्स में जाके ये फिल्म देखें और हम लोगों को बताएं आपका reviews, comments and everything. Please let us know आपको कैसी लगी फिल्म, और अ, अगर अच्छी लगी तो सबको बताएं और बुरी भी लगी तो भी हम लोगों को बताएं।
अच्छी लगेगी, बुरी नहीं लगेगी फिल्म, अच्छी लगी आप सभी को और सबको ज़रूर बताइएगा।
बट अच्छी लगेगी ना?
ट्वेंटी फोर्थ ऑफ नवंबर से फिल्म रिलीज़ हो रही है MANUSH, आपके नज़दीकी सिनेमाघरों में।
Super,
Thank you,
Thank you.
thank you so much and good luck.
thank you, thank you, thank you very much.
Thank you ji.